आइए अब कुछ खूबसूरत अभिनेत्रियों और उनके आकर्षक चरित्रों पर एक नजर डालते हैं। Naomi Grossman as Pepper. Naomi को लोकप्रिय television show American Horror Story में पेपर की भूमिका निभाने के लिए जाना जाता है।
बात पाने के लिए उन्हें अपना सिर पूरी तरह से मुंडवाना पड़ा।
हालांकि यह उनकी अब तक की सबसे बड़ी भूमिका है, वह अन्य फिल्मों और शो में दिखाई दी हैं। naomi grossman, जन्म 6 फरवरी 1975, एक अमेरिकी अभिनेत्री, लेखिका और निर्माता हैं, जिन्हें एफएक्स हॉरर टेलीविजन श्रृंखला अमेरिकन हॉरर स्टोरी के दूसरे और चौथे सीजन में पेपर के रूप में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता है। दूसरे सीजन से पेपर के रूप में अपनी भूमिका को दोहराते हुए वह शो के दो अलग अलग सीजन में एक ही भूमिका निभाने वाली पहली महिला बन गईं। Taryn Manning as Tiffany Doggett. Taryn वास्तव में Orange is the New Black से टिफनी डोगेट खेलता है। यह netflix पर लोकप्रिय सीरीज है। वह पेंसिल्वेनिया की महिला है जिसे रेड इंडियन होने पर गर्व है। पूरे सीजन के लिए चरित्र के दांत गायब और सड़े हुए थे। टेरिन मैनिंग, जन्म 6 नवंबर 1978, एक अमेरिकी अभिनेत्री और गायिका हैं। वह netflix की मूल श्रृंखला Orange is the New Black 2013 से 2019, Cherry in Sons of Anarchy 2008 से 2010, Nola in Hustle and Flow 2005 और जैनन में टिफनी पेनसेट की डॉग गेट को चित्रित करने के लिए सबसे अच्छी तरह से जानी जाती हैं।
Emma Thompson as Nanny McPhee. Emma Thompson ने 2005 में जादुई नानी नानी मैकफी की भूमिका निभाई। चरित्र अचानक माता पिता को अनियंत्रित बच्चों से निपटने में मदद करने के लिए दिखाता है। हालांकि वह शुरू में भयानक और भयावह है और पूरी film में बस आगे बढ़ती है। सेरिक ब्राउन पत्नी की अचानक मौत के बाद सात शरारती बच्चों के साथ रह जाता है। उन्हें नियंत्रित करने के लिए वह जादुई शक्तियों के साथ एक आया की मदद लेता है।
एम्मा थॉम्पसन को नैनी मैकफी को पर्दे पर लाने में नौ साल लगे अभिनय किया, एक प्रभावशाली व्यक्ति जिसका खतरनाक रूप है उसकी स्पष्ट जादुई क्षमताओं से ऑफसेट।
film का भीड़ सुखदायक हास्य और सकारात्मक संदेश कि बच्चे अपने मुद्दों को सही प्रोत्साहन के साथ हल कर सकते हैं, ने दर्शकों और आलोचकों को समान रूप से जीत लिया।
Rooney Mara as Lisbeth Salander. Rooney 2011 में एक स्टार बनी जब उन्होंने the Girl with the Dragon Tattoo में लिस्बेथ सालेंडर की भूमिका निभाई। हालांकि उसे चरित्र में बदलने के लिए रूपांतरित होना पड़ा और वास्तव में प्रदर्शन के कारण गोल्डन ग्लोब्स के लिए नामांकित हुई।
2011 की film में रूनी मारा ने प्रमुख चरित्र लिस्बेथ सालेंडर के रूप में अभिनय किया, एक कंप्यूटर हैकर डैनियल क्रेग के चरित्र के साथ साथ एक सच्चाई की तलाश करने वाले पत्रकार के साथ अपराधों की एक भीषण स्ट्रिंग को सुझाने में शामिल है। लगभग 100 मिलियन डॉलर की भारी कीमत के साथ film ने 250 मिलियन डॉलर बनाने के लिए संघर्ष किया, जिससे इसे थोड़ी सफलता मिली, लेकिन लगभग उस हद तक नहीं जिसकी इतनी अधिक लागत की उम्मीद होगी। वर्षों बाद कथित sequel the girl in the spider web शीर्षक वाली पुस्तक श्रृंखला का चौथा अध्याय ने एक अजीब सिनेमाई रिबूट के रूप में काम किया। Bette Midler as Winifred Sanderson. Bette Midler ने उन्नीस सौ तिरानवे में हॉकस पॉकस में विनीफ्रेड सैंडरसन की भूमिका निभाई। वह प्रमुख चुड़ैल थी और उसे इस भूमिका में आने के लिए कुछ गंभीर मेकअप करना पड़ा। कुल मिलाकर डायन बहनों को फांसी दी गई और फिर उन्हें जिंदा किया गया। विनिफ्रेड ने विलियम बिली बुचरसन के साथ अपने रिश्ते का आनंद लिया जब वह एक युवा महिला थी, लेकिन जब उसे पता चला कि वह अपनी सबसे छोटी बहन सारा के साथ उसे धोखा दे रही है, तो वह ईर्ष्यालु क्रोध में उड़ गई और उसे घातक रूप से जहर दे दिया, एक सुस्त सुई के साथ अपना मुंह बंद कर दिया।
ताकि वो मृत्यु में भी उसके रहस्यों को प्रकट न कर सके।
बेवफाई के कारण विनीफ्रेड ने युवाओं और सुंदरता का शिकार किया, क्योंकि उनका मानना कि सारा की अधिक सुंदरता ने बिली को उससे चुरा लिया। Delphine Chanéac as Drain. Film Splice में अपने हिस्से के लिए डेल्फिन को मेकअप के साथ एक बड़ा परिवर्तन करना पड़ा। उसने ड्रेन की भूमिका निभाई और कनाडाई विज्ञान कथा film फ्रेंकस्टीन के राक्षस पर केंद्रित है। स्प्लिस एक 2009 की साइंस फिक्शन हॉरर film है, जिसका निर्देशन विंसेंजो नताली ने किया है और इसमें एड्रियन ब्रॉडी, सारा पोली और डेल्फिन चानेक ने अभिनय किया है। कहानी एक युवा वैज्ञानिक जोड़े द्वारा किए जा रहे जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्रयोगों से संबंधित है, जो मानव डीएनए को जानवरों के जीन को जोड़ने के अपने काम में Guillermo del Toro, Don Murphy और जोएल सिल्वर इस film के कार्यकारी निर्माता हैं।